हिलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आरजे स्टॉक्स पर हम आपके लिए लेकर आएं स्टॉक मार्किट के एकदम लेटिस्ट खबरें तो आए चलते हैं हमारी पहली खबर की और तो दोस्तों आज की पहली खबर है हिंदुस्तान यूनिलीवर के बारे में एफमसीजी सेक्टर की दिकच कमपनी एच्चुल के शेयर में आज शानदार तेजी देखने को मिली है आज कारोबार में एच्चुल का शेयर करीब चार फीजी तक की तेजी के साथ 2,237 रुपे तक पहुच गया जबकि बुद्वार को यह 2,145 रुपे पर बंद हुआ था कमपनी ने बुद्वार को अपने तिमाही के नतीजे जारी किये हैं जो की बजार को काफी पसंद आए है आज की दूसरी खबर भी काफी अच्छी है दोस्तो होटल सेक्टर के शेयर इंडियन होटल कमपनी में आज जोरदार तेजी देखने को मिल रही है आज शेयर करीब 4 फीज़ी मजबूत होकर 250 रुपए तक पहुच गया है शेयर के लिए 260 रुपए एक साल का हाई है असल में कमपनी बुद्वार को अपने तिमाही के नतीजे जारी किये हैं कमपनी सालाना अधार पर घाटे से निकल कर मुनाफ़े में आ गई है तो दोस्तो आज की तीसरी कबर है कि आज के कारोबार में IT शेयरों में अच्छी रैली देखने को मिल रही है निफ्टी पर इंडेक्स करीब 1.5 फीज़ी या 471.95 अंक मजबूत हुआ है इनफी में 3 फीज़ी की तेज़ी नज़र आ रही है माइंटरी, LDTS, Tech, Mahindra, HCL Tech, Wipro और TCS में 1.5 फीज़ी से 1.5 फीज़ी की तेज़ी है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही स्टॉक मार्केट के और खबरे जानने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूले